राम राम भाई सारे बाईयान है यह फिमेल भी आई थी आठ तारीक को और इसका पिछे से देखो आप जैसे सूज गया है और कीडे भी पड़े हुए है यह देखो आप तो यह क्या होता है कि अभी मौसम जो चल रहा है ना वो बारिश का मौसम है इसमें नॉर्मल होता है यह बाते वैसे तो कीडे पड़ना अगर आपके फारम के अंदर मक्ही मच्छर आते हैं तो अगर आपके फारम के अंदर मक्ही मच्छर नहीं आते हैं तो कोई दिक्कत वार कोई बात नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं होगा जैसे ही डिलिवरी देती है फिमेल उसके बाद क्या ही तर यह जगह सोफ्ट हो जाती है और जैसे मक्खी वगरा बैठती है तो फिर कीड़े पड़ जाते हैं अब यह देखो कैसे प्रेशान है इसके कारण यह बाई इसमें मैं तो बढ़ता हूँ पेट्रोल एक सिरिंज में लिया और पेट्रोल लगा देता है इसको यह कल सुबह तक बिल्कुल हो क्यों हो जाएगी शूजन तो कम होगी नहीं थोड़ी बहुत होगी लेकिन क्या कीड़े निकल जाएंगे तो इसके एक भी कीड़ा टान रहेगा तो कीड़ा नहीं रहेगा तो जाभावीी ओकोमेटिक कर जाएगा इसका कि ये कुछ एक बाते होती है जो ग्यांदेने वारी होती है totally बोलते हैं कि पेट्रोल अपने जखंप से डालगे देखो बाई कितना दर्द होता है कितना क्या होता है बाई पता है सब क पेटरोल क्या काम करता है और कैसे काम करता है ठीक है लेकिन क्या करें आप दूसरा इलाज भी है इसमें आप और काफी दवाई आती है अच्छा और भी आती है कई लोग गरिश भी बढ़ते हैं जो यूज होने के बाद हो जाता है गरीश लगा देते हैं कई लोग इसमें फिलाइल बर के उपर से मिट्टी लगा देते हैं ताकि किड़े अंदरी मर जाएं तो यह काफी लाज होते हैं वाई शाब लेकिन जो जिसको सूट करता है वही करता है सबका अपना-पना अलग-अलग में थड़े सब अपने पने शाब से काम करते हैं तो जिसको जो अच्छा लगे वाई वो करो ठीक है जिसको जो चीज आओ लेबल हो पास में वो चीज लगाओ आप ठीक है मैं तो यही कहूंगा शर्प हाँ लेकिन अपनी फीमेल का द्यान र अब यह काफी प्रेशान है जैसे यह देखो आप